कि वाइश चेक करिये कि रिडम्शन और प्रफ्रेंश चेर क्यापिटल कि यह सर चलिए आज ना एक रिवीजन चेप्टर लेके आए हूं मैं कि रिडम्शन के अगर मैं समुस्टर चार की बात परूं समिस्टर दो कि बात बहुत बच्na कि भी आधने दो शभी कि एक तीन चरक्तर कि रिवीजन में मैं आपके लिए करवा हूंगा TTS में जो क्लास चाइम चल रही है वो तो चलती रहेगी लेकिन सुभे सुभे रेगुलर में एक ऐसा चप्टर लेके आऊँगा जो की पूरा रिवीजन रिवीजन का मतलब मैं एक से डेड़ घंटे की मैक्समम क्लास में सारा का सारा मैं कवर अब करा हूँगा एक से लेके डेड़ घंटे करना होगा ठीक है जैसे कि आज है इसमें थोड़ा नोटिंग का टाइम नहीं मिलेगा और नहीं आपको क्लास मिलने वाला है तो आपको एक मेहनत करने पड़ेगी कि आपको वीडियो मिल जाएगा और वीडियो को देख देखके फिर नोट करना पड़ेगा क्योंकि मुझे एक घंटे में पूरा रिवीजन क का मतलब कोई टॉपिक छोड़ूँगा मैं कोई भी टॉपिक नहीं छोड़ूँगा और ये भी बना दूँगा कि एक्जाम में किस पैटरन पर कुश्चन पूछा जाएगा तो आप अच्छे से प्रिपेर कर पाए तो रेडम्शन औफ प्रिफरेंशियर में एक तो हमारा रेडम्शन आउट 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 आउफ रेजर्ब और इंड सरपलस एक है रेडम्शन आउट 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 आउफ प्रेशीशो एक है सर दोनों टॉपिक को मिला के Redemption Partly Fresh Issue And Partly Reserve एक है सर Fresh Issue Required Amount Finance एक है Minimum Number Of Fresh Issue और यही समझ लीजे मैं इसके अंदर जो टॉपिक का बोला था Topic VC में cover हो जाएगा Minimum Number Of Fresh Issue जिसे हम Equation Method के अंदर भी लेंगे Equation Method इसके बाद और कैसर और है हमारा Preferences Share Holder Preferences Share Holder Could Not Freeze और क्या Topic बनता है इसमें और बनता है हमारा Mix Question यह Conversion कर लेते हैं और क्या बनता है सर्ट कनवर्जन और मैं इस चेप्टर को बहुत आसान कहूंगा मैं कहता हूं डेट से दो गंटे में चेप्टर खतम किया जा सकता है बसरते आपको अगर basic concept पता चलिया है ना अगर तो एक-एक point add होना है और general entry कोई भी add नी होना है बस calculation का part add हो जाना है Redemption of Preferences Share होता क्या है माल लेते हैं x, y, z limited एक company है अब इसके पास 10% preference share capital है at the rate एक लाग तो government का rule है कि आपको अगर आपने कभी भी preference share issue किया है तो आपको इसके 20 साल 20 येर कुछ के इसमें 10 साल है कुछ के इसमें 20 साल मैं मोटा मोटा एक ले लेता हूँ 20 साल के अंदर आपको इनके पैसे return करने ही करने यानि कमपलस है के preference share को आपको redeem करना ही करना होगा एक certain time के बाद तो redeem करने का मतलब क्या है कि जो आपके पास public ने पैसे दिये थे किस चीज के पैसे दिये थे preference share capital के वो पैसे इनको लोटा दो return कर दो इस process को बोलते हैं redemption of preference share लेकिन इसको लोटाने से पहले हमें कुछ law को follow करना पड़ेगा यानि law की जो requirement है conditions है उस condition को follow करना पड़ेगा condition क्या है कहता है कि भाईया जब कभी आप redemption करोगे तो सबसे पहले आप CRR create कर लेना मतलब capital redemption reserve पता होगा सबको नाम CRR capital redemption reserve create कर लेना तर create करने के लिए आप इसका करना general reserve use number 2 free reserve बस इन दोनों का ही use करना क्या use नहीं नहीं करना not use capital reserve permission मिलेगा तो use कर सकते हैं वैसे नॉर्मल ही आपको use नहीं करना security premium any kind of specific reserve जैसे IFR investment fluctuation reserve इनका इस्तमाल नहीं करना आपको CRR create करना है सर कितना create करना है तो law ने बोला hundred percent CRR create करो इसका मतलब सर अगर मुझे एक लाक रुपे का french share को redeem करना है तो पहले मुझे CRR में कितने पैसे डालने हैं एक लाक रुपे डालना है और यह हमेशा hundred percent किसका होगा सर यह hundred percent हमेशा होगा that is face value ठीक है तो मुझे redeem कितने share करने थे एक लाक रुपे का तो मुझे CRR कितना बनाना होगा एक लाक रुपे का ठीक है अब दूसरा example देखो इसका मतलब मुझे जो return करना है उनको वो कितना करना है टोटल एक लाक दस अजार अब बताओ CRR कितना बनाना होगा जवाब है sir CRR बनेगा एक लाक यानि CRR हमेशा कितना बनने वाला है face value के बराबर ही बनने वाला है face value से ज़्यादा नहीं बना सकते कहीं आप सोचो के सारे एक दस वापस करने है तो CRR तो एक दस होना चाहिए नहीं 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 CRR कितना बनेगा equal to face value बनेगा ठीक है मान लो यह पहले यह point clear हुआ मैं ज्यादा elaborate और ज्यादा detail में बहुत खीचना नहीं चाहता सिद्धी सिद्धी बात है कि आपको अगर preference यह redeem करना है तो आपको CRR बनाना पड़ेगा कितने percent hundred percent ठीक है यह clear हुआ कहां से CRR बनाना है यह source है हमारा CRR बनाने के ठीक है एक बार मोटी मोटी बाते इसके अंदर से note क्या करने आपको source वैसे note करने की जुरत नहीं पड़ेगी वो करते-करते यहाद हो जाएगा मैं erase कर देता हूं इसको फटा-फट से हम पहले इस topic को cover करेंगे एक-एक topic को करता जाओंगा और इसे erase करता जाओंगा ठीक है ना clear है पहले यहां तक समझ में आए law का requirement क्या है वह यहां सर हमें प्रफ्रेंशियर को redeem करना ही करना है और redeem कौन सा प्रफ्रेंशियर होता हमें सब fully paid up बातों को याद रखना जो चीज़े मैंने नहीं लिखना प्ली कौन सा fully paid up अगर माल लेते हैं कि मेरा प्रफ्रेंशियर यहां प्रफ्रेंशियर और फिर उसको क्या करते हैं मंगवाते और फिर उसको तल करते हैं रिडीम कर लेते हैं ठीक है तो चलिए कुछ और एक्जामपल के साथ देखते हैं पहला वाला पॉइंट चलिए एक्जामपल बह। सिंपल सिंपल एक्जामपल लोगा मेरे पास जो मुझे याद आता जाएगा मैं अपने हिसाप से बना-बना कर मैं लहता हमाता होगा को एक्जामपल की दोरत निया्याइं इसके basis पर आपको question करना मिल जाएग बुक बुक में आ जनरिजब में मेरे पास दो लाग है और मेरे पास जनरिजब के बाद दो लाग है और मुझे 12% प्रिफरेंच शियर कैपिटल रिडीम करना है रुपीज वन लेक फिफ्टी थाउजन और मेरे पास सिक्यूरिटी प्रीमियम में भी पैसा पड़ा हुआ है पचास अजार दो तरीके से कुश्चन को करके दिखाईए अगर एट पार रिडीम करते हैं तो क्या होगा और दूसरा आप बताईए अगर एट प्रीमियम करते हैं प्रीमियम कितने % पे ? 10 % पे तो क्या होगा ? सबसे पहले हमें क्या करना है ? सबसे पहले हमें CRR करना है मैं पहला case करने वाँ हूं case number one CRR क्रेट करना है तो सबसे पहले आप को calculate करना हम कि भाईया कितने रुपये का preference तो ज्वाब मैंने amount लिख रखा है इसको लिखने का दूसरा तरीका भी हो सकता था पंदरा हजार एड़ना रेट एन इज ऐसे भी बोल सकता हूं है तो आपको face value से multiply करके पहले पता कर लेना है तो कितना पता कर लिए आपने सर यानि सर face value आप बताईए क्या बन रहा है तो CRR डेट लाख बनेगा हमारे पास GR में 2 लाख है क्या SP हम बना सकते यूज कर सकते हैं नहीं कर सकते सिर्फ क्या करेंगे हम GR एंट्री हमें general reserve account debit तर्ट general reserve debit क्यों हां क्यों हुआ क्यों है लाइव लिटी में था इसको यूज करेंगे CRR डेट क्लियर कोई दिकत पहले एंट्री में अब इसके बाद नमबर दूसरी एंट्री अब बुला लो प्रफ्रेंच शेयर होल्डर को तो भईया 10% प्रफ्रेंच शेयर क्यापिटल कितने टेट लाख और भईया प्रफ्रेंच शेयर होल्डर टू बैंक करके पेमिंट कर देंगे हमने इस टाइप के एंट्री करी हुई है पहले जिसने नहीं भी कर रखा है आपको मैं समझा देता हूं कि क्यूं हो रहा है इसा सबसे पहले CRR क्रिएट किया जरलरिजस्ब कहां होता है हमारे लाइबिटृ में जो भी यूज करोंगे इसको डेबिट करके यूज करने डेबिट lesson कार्स में और किया हूँieur करके भर चुलों Clips और कुछ पी मैंने बोला आगर आप प्रीमियम पर करोगे तो क्या रहेगा answer case । तुसर CRR फिर से बनेगा यानि जनर रिजर्व तू CRR अब भया हमें 10% प्रिमियम का यानि हमें देखना जाए तो रिटन जो करना है वो कितना रिटन करना है तो उसका पैसा ही है प्लस में 10% प्रिमियम 15 यानि टोटल रिटन करने की बारी आगे एक लाग 65,000 रुपए लेकिन मैं CRR में हमेज़ा फेस बेली बनाऊ हुआ यानि कितना बनने वाला है क्लियर अब प्रिफरेंच यानि को बुला लो 10% प्रिफरेंच यार कैपिटल और सिक्यूरिटी प्रिमियम भी देंगे तो सिक्यूरिटी प्रिमियम अकाउंट डेबिट हो जाएग सिक्यूरिटी प्रिमियम अकाउंट डेबिट हो जाएगा और टोटल पैसा मुझे कितना देना है प्रिफरेंच यारोल्डर को 165 अब पेमिंट कर दें प्रिफरेंच यारोल्डर आ जाओ और अपना पेमिंट ले जाओ कैसे कर देंगे बैंक से हम यह मानके चल रहे हमारे पास बैंक में बहुत पैसा इसलिए पेमिंट कर पा रहे है अब इस security premium को write off करना होगा तो यह security premium नई वाला इसको खतम करने के लिए क्योंकि यहाँ पर क्या है debit और यह मैं लिख देता हूँ यह new वाला है और यह कौन से वाला है old वाला तो security premium को write off करेंगे इसको credit करना पड़ेगा और यह old है तो old मतलब यह credit रहा होगा तो मैं कर दूँगा old वाला security premium अकाउंट debit to new security premium अकाउंट यानि आप चाहो security premium को write off करने के लिए मैं दूसरा इसका alternative यह भी कर सकता था जयना reserve यह भी मैं alternative कर सकता था लेकिन security premium को पैसा इस्तमाल करना असान नहीं होता है इसलिए law के आप से पहले उन चीज़ों को इस्तमाल करो जहां पर जिसके लिए बनाया क्या है ठीक है दोनों केस खतम first case done कोई दिक्कत है तो बताईगे इसको image क्लिक करना है क्लिक कर लो कि मैं इसे erase करके फिर दूसरे पहांगा तीसरे पहांगा जल्दी खतम करते हैं चीक है पर फटाफट जल्दी जल्दी जिसको image क्लिक करना है अब इंस्टेंट डल जाएगा 15-20 मिनट में आपको मिल जाएगा वैसे वीडियो मिटा देते हैं यानि मैंने लिखा था out of reserve इसमें दो cases बन सकते थे दोनों बना दिये मेरा मन कर रहा है मैं एक case और बना दू तो बना ही देते हैं 10 पर्सेंट प्रफरेंच शियर कैपिटल दस अजार एट टैन रुपीज एज एट रुपीज पेड़प ठीक है और जी यार में मेरे पास बैलेंस अवेलिबल है आप बोलागे इसको रिडीम करो कोशन देख लिया आपने समझ रहे कोशन अब यहां पर कोशन में क्या आगे इसका पेड़प डाल दिया अकाउंट डेबिट तू 10 परसेंट प्रफरेंच शेयर क्यापिटल यह तस अजार है और दो रुपे मंगवा रहे हैं तो कितने आ जाएंगे बीस अजार के लिए पैसे आ गए अब क्या करें हम बैंक में पैसा रिसीव करें बैंक अकाउंट डेबिट आगे बीस अजार पूरे और तू प्रफरेंच शेयर फाइनल कॉल बिल्कुल शेयर्स वाली एंट्री है ऐसा नहीं है कुछ अलग है इसके बाढ़ हमें क्या करना है इसके बाद हमें करना है फिर से CRR क्रिएट अब CRR क्रिएट कितना आपफेके बराऊपर तो आजागा जरुर्स का ?? कितने आएंगे बताओ एक लाक रुपे वेरे सिंपल उसके बाद क्या करें टैन परसेंट प्रफ्रेंच ये अगर पूछा भी गया तो आपको पार्टली पेड़ पेले क्या बनाना है पुल्ली पेड़ उसके बाद आपको काम करना है क्लियर है इमेज क्लिक कर लेज़े ओनलाइन वालों को अभी मिल जाएगा वो तो इमेज चलिए डन और इनफेक्ट मैंने टैनियर में जो आपके सवाल डाले न ऐसे ही जैसे मैंने हैं टॉपिक वाइस करा है न ऐसे ही टॉपिक वाइस आपको मिलेंगे पहला कोशन देखोगे रिजर्ब पे हैं दूसरा कोशन देखोगे इसी तरीके से मैंने केस वाइस बना के डालें थाकि आपको प्रेक्टिस करोगे ना तो आपको ज़्यादे दिक्कत नहीं होगी अब बस एक घंटे भ्यान से देखते जाहिए गितना होता है मेरी कोशिस तो है कि आज कवर करें प्लेश इशू लौ कहता है कि मेरे भाई अगर आपको टेन परसेंट प्रफ्रेंश येर क्यापिटल अगर एक लाक रुपे का रिडीम करना है और तेरे पास जनर रिजर्ब अगर कुछ भी नहीं है तो CRR तो तू बना ही नहीं सकता CRR तो नहीं बनेगा क्योंकि CRR भीजाने के लिए जनर इसब ये फिर इसब चाहिए ये प्रॉफिट और लॉज का बैलेस चाहिए तो नहीं बना सकता तो लॉज ने दूसरा उप्शन दिया कि तू एक काम का कि शेयर इक्डीन नियू एक्डी Всем करता है लेकिन ज्याद ज । पहले तुझे क्या करने इसके ऐसेां कम करें यानि अब इस में देखा जाए तो मुझे एक लाज रॉपए का इंतीजाम करना है और भूला न्यू एक्डीLAN स्षैर हालीं उत तेश्य इस बटाने हैं हम नही है गर उइक लाख रूपए का आगर आपको रूपए का इंतजाम करना है दस रूपए का एक संपयक AmAA सिर्द इसु करना पड़ेगा पहले हम करेंगे यह शेयर से एब्लीकेशन कैज यह तुस्य बप 25 थैसके पास शेयर ऐप्लीकेशन कितनेem कितने हो गए एक लाक एक लाक क्या CRR बनाने की ज़रत है नहीं है दोनों में से एक काम करना है या फ्रेश इसू करना लो तो आपको फ्रेश इसू करके कर सकते हो तो यह किसकी एंट्री है सर्फ्रेश इसू करने की अब हमें क्या करना है तेन पर्सेंट प्रफ्रेश शेयर क्यापिटल अकाउंट डेबिट तू प्रफ्रेश शेयर होल्डर एक लाक इसके बाद प्रफ्रेश शेयर होल्डर तू खत्म सब्सक्राइब करने वाले हैं यहां पर तो मैं भी सिंपल कर रहा हूं दोनों केस में कोई दिक्कत है दोनों आपको बिल्कुल सिंपल लग रहा होगा कुछ भी नहीं है दो ही तो इंट्री है इसलिए मैं कहता है प्रफ्रेश शेयर कैपिटल कर लो हां इस चैप्टर के साथ आपके बोनस बाइबेक सब इंक्लूड होंगे आगे चलके तो मैं जो लास्ट पहले टॉपिक कवर कराके फिर लास्ट में जो एक कुश्चन करवाऊंगा जिसमें जो एक्जाम में पूछे जाने के संभाव ना रहती है अगर मैं डारेक्ट करा दूँगा तो फिर बोलोगे सरी एंट्री कैसे हा रहा है मिटा दें इमेज क्लिक करना है करिए चलिए एक्जामपल और आपको नई बैलेंशीट बनाने को भी आएगा इसके अंदर तो नई बैलेंशीट वही बनाना है जो फाइनल अकाउंट है फाइनल अकाउंट पॉसिबल नहीं है कि रिविजन कराया जाए क्योंकि उसके इंदर बहुत सारे मल्टिपल लेजर बनत है ठीक है हमारे पास जनर्रिजम में है 25,000 और कहता है कि रिक्वाइड अमाउंट रिक्वाइड अमाउंट वाइफ फ्रेश इशू मैं प्रॉपर लेंग्विज कोश्चन की तो नहीं लिख रहा लेकिन हाँ आपको समझ में सारी चीज़ें आ जाएगी कोश्चन समझ में है यानि सर हमें एक लाक रुपए का इंतिजाम करना था जिसमें से CRR का मैं इंतिजाम कितना कर पाऊंगा कुश्चन ने बोल दिया भाई मुझे पता है CRR तुमारा एक लाक नहीं हो पाएगा बाकी किसके इंतिजाम कर लूँआ फ्रेश इशू से इस कुश्चन के अंदर अगर आंसर देखें तो फ्रेश इशू कितना होगा हमारा पताईए 75 कैसे क्योंकि 25,000 तो हमारे CRR से बन गया टोटल इंतिजाम कितना करना था एक लाक जिसमें से 25,000 तो हमारा कहां से आ गया CRR तो जो बैलेंस बच्चा हमारा 75 का हमें क्या इशू कर देना चाहिए फ्रेश इशू चलिए फ्रेश इशू करते हैं क्या करेंगे बैंक अकाउं डेबिट तू शियर अप्लिकेशन कितने 75 दस रुपे का एक है बिंग बगेर है में वो सारी डिटेल आप डाल दोगे के 10 रुपे का एक शियर है इस तरीके से जो की लिखा जाता है और यहां पर मैं कर देता हूं 75 हंडिड इंटू में 10 ठीक है शियर अप्लिकेशन टू एकुटी शियर कैपिटल 75 के अब क्या बनाना पड़ेगा हमें CRR CRR बना लेते हैं तो CRR कितना बनेगा हमारा जी आर से जाना रिजब टू कितने रुपे है पच्चेस अजार नेक्स्ट प्रफ्रेंशियर होल्डर को बुला लिया जाए तो 10 परसेंट प्रफ्रेंशियर कैपिटल कितने एक लाग और टू प्रफ्रेंशियर होल्डर कितने एक लाग अब प्रफ्रेंशियर होल्डर को क्या करो बैंक से पैसा देखे खतम करो एक लाग एक लाग कोई डाउट अब यह वाला क्वाइंट था पार्ट ली तो आप देखोंगे बिल्कुल सिंपल सिंपल एंट्री है इसके अंदर एक केस और आइडन करना चाहता हूं मैं लास्ट एक्जाम्पल को यानि इसी वाले एक्जाम्पल के अंदर केस एड करना चाहता हूं कंपनी रिक्वाइड मिनिमूम बैलेंस एंड रेजर्व 10,000 देखेगा अब कोश्चन यही है सारा बस एक लाइन एड ओन कर दिया कंपनी चाहता है कि मेरे रिजर्व में तो 10,000 पड़ा ही रहे इसका मतलब पहले हम 25,000 इस्तमाल करने के लिए फ्री थे पूरा लेकिन अब कंपनी ने बाउंडिशन रख दिया कि रिजर्व के अंदर आपको बैलेंस कितना बचाना है 10,000 अब कितना आप CRR के लिए पैसा इस्तमाल कर सकते हो only 15,000 कितना इस्तमाल कर सकते हो 15,000 रुपए ठीक है न स्रेफ और स्रेफ 15,000 तो सबसे पहले आप आजए इसका आंसर अगर देखें तो हमारा शेयर अप्लिकेशन तू बैंक कितने रुपए एक लाग पिछहत्तर नहीं अब 85 आएगा फरक देख ले न आप और बैंक शेयर अप्लिकेशन अन उल्टी एंट्री करते है यहां आएगा बैंक और यहां शेयर चो एक्विटी च्रीयर करेंगे अंग्रिकेशन Shouldn't trip अ किर्शेयर अग्रेशन ऐखले झारी सिर्टेशन के ऑर इसके बाद अगली एंट्री कीया करेंगे हम सी एर बनाने साग्रिम पandram 5,000 ग्या इंग थे कि आजऊंडरी और या अगली इंट्री इन दोनों में कोई कोई भी बदलाव या इंत्रया क्ड़ी में कोई भी बदला नीया ऐगा सेम इधर भीया जायगा इस में किसी को कोई डाउट जितनेップे लाइव में किसी को कोई डाउट पताई यह एक और केस्सम्हाँ आन करूँगाय कि कर दूर कैसyes जिसको इमेज क्लिक करना है करिए फटा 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 यह कोई डाउट विटा दिया जाए हां तो उसका कुछ करना ही नहीं है अगर बैलेंस शीट बोला जाए तो वहां रिजर्व एंसर प्लस में दसजार हो जाएगा इसने तो बस इंडिकेट किया है कि आप कितना कैसे कैसे जनल एंट्री करोगे हैं अरे मैंने कोश्चन मिटा दिया चलो 10 परसेंट प्रिफरेंश शेयर कैपिटल एक लाख जनल रिजर्व में पच्छेस अजार कंपनी रिक्वाइड मिनिमम बैलेंस इन जनल रिजर्व यह रिजर्व नहीं बोलेगा वह बोलेगा रिजर्व में रुपीज फाइट थाउसें ठीक है पूर्दा परपस ओफ रिडेंशन ओफ रिडेंशन पूर्दा परपस ओफ रिडेंशन तोल्ड इन वेस्मेंट पूर्दा परपस ओफ रिडेंशन तोल इन वेस्मेंट भूक वेल्यू पचास अजार एट पूर्टी एट थाउसें सबसे पहली बात ऐसे कुश्चन में आपके पास जनर रिजर्ब कैलकूलेशन करना पड़ेगा सर जनर रिजर्ब में कितने पैसे पच्चिस हजार ये तो पूरा इस्तमाल नहीं होगा कंपनी ने बोला भाईया मिनीमम रख लो मिनीमम रिक्वार्मेंट पांच हजार तो हमारे पास CRR के लिए बचे कितने पीस हजार लेकिन मैंने इसको भी लॉस में बेच दिया है तो दो हजार यहां भी लॉस हुआ है इस लॉस को भी माइनस करो लेस क्योंकि लॉस भी कहां से माइनस हो जाएगा रिजर्वेंट सर्क्मिस प्रॉफिट लॉस में से माइनस होगा लेस लॉस कितने पे का दो हजार नाव हमारे पास सिर्फ एटीन थाउज़न अभी लेबल है फोर यूज सी याना समझ मैं इस बात आपको और यही चीज मैं कुश्चन थोड़ा सा ट्विस्ट करके पूछू अगर यही चीज मैं बेचा होता मैंने अगर फिफ्टी टू का माल लेते है तो जो प्रॉफिट दो हजार है वो यहाँ पर क्या हो जाता एड हो जाता तो हमारे पास कितना अभी लेबल हो जाता बाईस हजार उसके accordingly बनाते है ठीक है मैंने क्या बता है आपको चलिए अब फटा फट से क्या करना है सर balance amount fresh issue से करेंगे हम required मैंने लिखा नहीं balance fresh issue से कर लेते हैं fresh issue 18 तो पढ़ा हुआ है हमेरे जरुरत कितने की थी एक लाग जिसमें से 18 सारा CRR से निकल जाएंगे तो मुझे कितना बनाना पड़ेगा 80 82 का फ्रेश ईशू करना पड़ेगा समझ मैं यह वर्किंग नोट आपको करना पड़ेगा ठीक है तो पहली एंट्री बैंक अकाउंट कि इतने 82 टू शेयर अप्लिकेशन कितने आ जाएगा एटी टू इसके बाद शेयर अप्लिकेशन तू इक्विटी शेयर कैपिटल एटी टू अगले एंट्री पर आ जाते हैं अब इन्वेस्मेंट बेच लो बैंक 48 का प्रॉफिट अन लॉस या जनर रिजर्ब ले लो और लॉस ये ले लो तो हजार आपके पास से इन्वेस्मेंट चला गया कितने का इन्वेस्मेंट चला गया 50 का. पहले ये तीनों एंट्री देखके दिख़त है वगी बैंक डेपिड क्यों हुँआ क्योंकि हम इन्वेस्मेंट बीच रहे हैं कितने पैसे आए 48 नुक्सान 2000 और मेरा इंवेस्मेंट जितना भी चला गया कितने चला गया 50 अब CR बना ले तर जनरर रिजर्व तू कितने पैसे बना सकते हैं अउनली 18 अब बुला लो पर फ्रेंग शेयर को एक लाग तू पर फ्रेंग शेयर होल्डर एक लाग इसके बाद बैंक फ्रेंग शेयर होल्डर तू बैंक देखे अगर आपको कंसेप्ट बिल्कुल समझ में आ रहा है माइंड में बिल्कुल कंसेप्ट बैठ रहा है तो छोटी-छोटी सी चीज़े एड़न होगी और जोकी बहुत नॉमिनल सी बाते हैं लेकिन हाँ स्टार्टिंग से कोई बच्चा सोचे का मैं सीधा यहीं से स्टार्ट करों तो कंफ्यूस हो जाएगा आगे लेकर घ्या रहा हूं और रिवीजन में ऐसा मतलब नहीं है किसमझ में नहीं आएगा जो बच्चा पहले से शेर कैप्टेल वाला चप्टर करके बैठा होगा और शेयर कैप्टेल वाला उसके लिए बड़ी बात नहीं है इसे इंट्र यहां पर क्या बना रहा है याँ बना रहा है यहां पर बने रहा है यह त्यां आदे एक है यानि सार हमने यह भी कर लिया ये दो टॉपिक पार्टली वाला भी ख़दम हो गया देखो आगे बढ़ते जा रहे है अगला टॉपिक है फ्रेश इशू फॉर फाइनेंस ये कई बार पूछा जाता है इसमें बच्चे परिशान हो जाते हैं कई बार फ्रेश इशू फॉर फाइनेंस इसके अंदर मैंने ब प्रेश इशू को ही राइट इशू गयते हैं अगले पॉइंट पर आजाएं एक्जामपल 10 परसेंट प्रेफरेंट शेयर क्यापिटल रुपीर्स वन लैक जनर रिजर्ब में हमारे पास पैसा पढ़ा हुए है वीस अजार या तीन लाग जनर रिजर्ब में कितना पैसा ह है तीन लाग मेरे पास कैश का बैलेंस है पच्चिस हजार हमने इंवेस्मेंट सोल्ड कर दिया पंद्रह हजार का और जिसकी कॉस्त ही पीस हजार की ठीक है कुश्चन समझ में आ रहे है पोर फाइनेंस पोर फाइनेंस का मतलब जो उसको पेड करना है पैसा है रिक्वाइड अमाउंट प्रेश इशू एक वोटीशियर अब क्या कहता है अब प्रेफरेश यह होडर को पैसे कितने देने हैं अब वहां से क्यलकूलेशन स्टार्ट होगा पिछली बार हमिं क्या करना होता था था पॉइंटों भी से करते थे लेकिन यहां पूरा ही बना सकते हैं देखो एक लाग का चाहिए और बैलेंस पर कितना पड़ा हुआ है तीन लाग तो बहुत सारा है लेकिन अब उसने बोला कि फाइनेंस के लिए अगर हमें उसे पेमिंट करना है तो उसके लिए भी फ्रेश इशू करो तो बहिया अगर फाइनेंस का अगर हिसाब किताब और हमें जुरत पड़ेगी कितने की 75,000 इन्वेस्मेंट सोल्ड करके भी तो पैसा आएगा कितने आएंगे 15,000 और कितने की जुरत पड़ेगी हमें आएगे 16,000 रुपे कहीं दूर दूर तक आपको अवेलिबल नज़र आ रहा है नहीं आ रहा है अगर आप क्योंकि कोश्चन कहता है आप फ्रेश इशू और दोनों का मतलब के बराबर होना चाहिए तो अगर आप फ्रेश इशू कर रहे हैं उस आठ का फाइन तो चालिस का इस इर बनाओ इंट्री कहां से स्टार्ट होगी आप सबसे पहले इंवेस्मेंट को बेच दें बैंक अकाउंट डेबिट कितने रुपए पंद्रह हजार प्रॉफिट और लॉस नुक्सान हो गया तो डेबिट कितने का पांच हजार और हमारे इंवेस्मेंट गया कितने का चला गया 30,000 क्लियर यहां तक क्लियर है सबको अब क्या करना है फ्रेश इशू करतें तो फ्रेश इशू करेंगे तो बैंक अकाउंट डेबिट टू शेयर अप्लिकेशन साथ हजार यह वर्किंग नोट आपके दिमाग से होगा कोई सिखा नहीं सकता आपको खुद कैल्कुलेट करना पड़ेगा यह शेयर अप्लिकेशन टू एकुटी शेयर कैपिटल अब क्या करें सियर अर बना ले जैनर रिजर्व तो सी आर आर कितने पर चालिस अजार अब इसके बाद 10 परसेंट प्रफरेंच यह कैपिटल तू प्रफरेंच शेयर होल्डर एक लाग और प्रफरेंच शेयर होल्डर तू बैंक बिल्कुल माइनस होगा अब जब मैं बैलिंच शीट बनाऊंगा तो मेरे पास जी आर में कितना पैसा था तीन लाग जी आर के बाद हमारा लॉस कितना माइनस हो जाएगा पांच हजार और मैंने सी आरर में कितने भेज दिये चालिस हजार तो नए बैलिंच शीट में स्टिल मेरे पास पैसा पड़ा होगा दो लाग पच बना जाएगा समझे यहाँ पर इंट्री में नी रिफलेक्ट होना तो आप देखो कोश्टन दो तरीके से सोच घएए और ध्यान से देखना एक तो सोच रहे थे पहले वाला कोश्टन करे भईया सी आरर कितना बनाना है उसके हिसाब से कैलकूलेशन और यह वाला कैलकूलेशन किसके हिसा कि जो balance हमारे finance amount है वो loan के थुरू हम compensate कर देंगे तो उस case में fresh issue नहीं करोगे ठीक है ना मैं चलो करी देता हूँ अगर मैं कहता कि balance finance by taking loan loan लेके करेंगे balance finance तो भाई या balance finance loan लेके करोगे तो आपका सबसे पहले देखो requirement कितना है आपके पैसे का पट रहा है साथ हजार की जौरत है तो अब हम fresh issue नहीं करेंगे साथ हजार का साथ हजार की entry करेंगे bank account debit तू bank loan अब बता दो CRR कितने का बनेगा पूरे एक लाग का क्योंकि कोई fresh issue हुआ ही नहीं उस case में क्या होगा हमारा GR 2CRR that's it आगे की कहानी सेम रहेगी पता ही है कोई doubt clear तो ये topic भी minimum finance वाला भी क्या होगा हमारा अब इसके अंदर रहता है equation वाला और french share code not trees इसमें कुछ ऐसा नहीं है और conversion इस वाले topic को मैं कल करा हूँआ मुझे अभी थोड़ा जाना भी है नो मैं कल cover करता हूँ 9am 9am यहीं पर आना है आपको तुभे और कल ये दोनो topic cover कर लेंगे और अभी आपको क्या करना है 10 year में से इसके basis पर question तो करने होंगे ना दिखाव 10 year अब इसमें मैंने topic wise बना रख़ा है कौन सा चप्रेट डाला है में ने 10 year में पीज नमबर बताने क्या है हाँ जी 10 year में आप देखेंगे available है सारी चीजे पहला question देखिए बहुत ही simple है out of profit का बना के दिया है मैंने दूसरा question जो है पहले के मैंने कुछ पार्ट करके दिये अब इसी के अंदर मैंने क्या करा दूसरा भी पार्ट fresh issue से कर दिया मैंने पहला question आपने करना है दूसरा question भी आपको करना इससे जो मैंने आज करा है इससे related कितने question कर सकते है second question second question की क्या खास बात थी in order to finance redemption of company finance यानि पैसे की जब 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 रद पड़ेगी तो company क्या कर देगा investment based देगा issue कर देगा issue कर देगा और साथ के साथ और भी जो condition lay down है वो करेगा section 55 में ठीक है न यह हो जाएगा two question पर दू एक बार कहता है PQR Limited 10,000 15% प्रफरेंच शेर कैपिटल 100 उपीस रेडिमेबल अट प्रीमियम ठीक है भाई साब 10,100 यानि 10,000 10,000 पे 10,000 11,000 की ज़रुत है आपको balance of general reserve कितने 7,000 पड़े हुए है और 10,000 respectively यानि आपका security premium में 10,000 है और in order to finance the redemption अब आपको कितने की पैसे की ज़रुत है सर 11,000 की कितने की ज़रुत है आपको 11,000 की उसके लिए आपने investment कितने का बेज दिया साड़े 3,000 लग का साड़े 3,000 लग का डिवेंचर कितने का issue कर दिया 2,000 लग डिवेंचर कितने का issue कर दिया सर 2,000,000 रुपे का तो साड़े 3,25 और फिर आपने preferentiaire भी issue कर दिया कितने का 50 इंटू 50,000 तो सब को जोड के घटा के जो आप यह calculation कर रहे हो जितना balance बचेगा आपको क्या कर देना है fresh issue या फिर जो question ने बोला होगा वो कर दोगे ठीक है? question 2 भी करना है तर question 3 भी करना है आपको question 4 भी करना है leaving balance in general reserve यह भी करवा दिया मैंने बस 4 तक question कर ये पांच भी हो जाएगा पांच तक question करने और इसके total question 10-12 होगे कितने देख पंदरह पंदरह से भी जासे तोला है ना पांच question कल करके आई ये पांचो question हो जाएगा और कोसिस देखो एक्जाम आगया मैं तो 5 दे रहा हूँ आप कोसिस करो 6-7-8-9 भी हो जाए और इससे related question मैंने आपको folder में डाल रखे आप कर लोगे तो ज्यादा बेटर रहेगा पहले फटा-फट समझ में आएगा ये लीजिए मिलते हैं कल सुभे और साम की भी class रहेगी आपकी जैसे रहती है सुभे वाली class में यहाँ पर ले लूँआ क्योंकि उस वहाँ दूसरे center पर space available होता नहीं है चलिए मिलते हैं नेक्स क्लास में गुड़नाइट